और आज बन रही है हमारे घर में आखिरी चाय, क्योंकि हम जा रहे हैं Pakistan, क्योंकि दुनिया जहान दी शॉपिंग करा दो, पूरी दुनिया घुमा दो, जो खुशी माँ बाप से मिलने से होती है और फिर किते और नहीं होंदी है, और फिर किते और नहीं होंदी है। कौन कौन मेरी इस बात को रिलेट कर सकता है भाई? माँ बाप से और बहन भाइयों से मिलने की जो खुशी है वो किसी और में कहाँ। आखिरी चाय इन यूरोप। एक तो आज के व्लॉग में एक्साइटमेंट का लेवल रहेगा ऑन, और उसके अलावा हम आपको, हेलो मेरा माइक छोड़ दो, hello please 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 please. अच्छा जी, उसके अलावा हम आपको बताएंगे ट्रैवलिंग कुछ हैक्स जो कि हम करते हैं बच्चों के साथ, और मेरा बैग भी ख़राब हो गया वो भी मिलकर ठीक करेंगे। तो आज के व्लॉग बहुत शानदार।
सबसे पहली टिप के बच्चों को रात को ही रेडी करके सुलाएं क्योंकि वो सुबह बड़े ही तंग करते हैं। अच्छा जी, पिछले कोई मैं छः सात सालों से इंटरनेशनली ट्रैवल कर रही हूँ, तो इसलिए ये मेरी एक टिप है कि हमेशा कपड़ों को छोटा छोटा फ़ोल्ड करके रखें और एक अलग से बेबी बैग साथ में रखें अगर आपके साथ बच्चे हैं और अगर आप ख़ुद भी हैं, क्योंकि एक एक्स्ट्रा ड्रेस हमेशा होना चाहिए। वॉशरूम कभी दफ़ा अच्छा नहीं होता या कभी पानी गिर जाता है, खाना गिर जाता है, इसलिए हमेशा एक एक्स्ट्रा ड्रेस, ट्राउज़र और शर्ट जिसमें आप बहुत कंफर्टेबल फ़ील करें वो ज़रूर साथ रख लेना चाहिए। इसलिए मैंने हालांकि एक्स्ट्रा ड्रेसेस साथ रख लिए थे, डाइपर्स और वो सारी चीज़ें जो कि बच्चों के लिए ज़रूरी होती हैं। लेकिन उसके साथ साथ जो बाहर वाली पॉकेट थी वहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा पैसे रखे थे जो कि मैं नॉर्मल यूज़ के लिए यूज़ कर सकूँ। लेकिन जो ज़्यादा वाली मनी थी, लाइक जो डॉलर शॉलर्स थे, वो मैंने अंदर वाली जगह पे रखे थे, क्योंकि सम टाइम इस तरह होता है कि इतना रश होता है और बंदा इतना बौखलाया होता है कि भी ज़्यादा वाले पैसे भी गुम जाते हैं। इसलिए मैंने एक अलग से जो बैग था उसके अंदर मैंने कुछ कॉइन्स भी रख लिए थे, क्योंकि मेरे पास कुछ यूरोस पड़े थे, तो मैंने सोचा चलो वियना एयरपोर्ट पे वो यूज़ कर लेंगे। लेकिन उसके साथ साथ एक मेरा बैग था मेरे हस्बैंड का, लेकिन वो बैग हो गया था ख़राब। जो मैंने यहाँ से बैग लिया था उसकी ज़िप तो ठीक थी, लेकिन वो साइज़ में छोटा था, तो इसलिए हम हैं देसी, हम लोगों ने तो भाई ठूस ठूस के चीज़ें लेके जानी होती हैं, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं इसको ठीक करती हूँ। तो अगर आपकी भी कभी ज़िप ख़राब हो जाए तो उसका सोल्यूशन यही है कि जहाँ से ज़िप ख़राब हुई है उसके एंड वाले पार्ट से जितना एंड पे आप जा सकते हैं वहाँ पे एक कट लगाएं। कट लगाने के बाद ज़िप ऑटोमेटिकली उसके अंदर जाएगी, लेकिन कट बिल्कुल ही एंड पे होना चाहिए। अगर आप एंड पे लगाएंगे तो उससे ये होगा कि समटाइम जब हम कट लगाते हैं तो ज़िप जो होती है वो बाहर आ जाती है, तो इसलिए भाई कट सिर्फ तुसी एंड ते लाना है और एंड पे लगाने के बाद उसको सुई धागे के साथ स्टिच कर देना है जिस जगह पे कट लगाया है। अब मुझे सुई धागा मिल ही नहीं रहा था, तो इसलिए मैंने कट लगाया और मैंने चेक किया भाई ये हैक काम करता है कि नहीं। मैं हर वक्त हैक्स ट्राई करती हूँ।
फाइव मिनट क्राफ्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है। खैर जब मैंने ये चेक किया तो ये हैक फैबुलस था, इट्स अमेजिंग. लेकिन जब मेरे पास सुई नहीं थी तो वहाँ पर मैंने पता क्या किया, मैंने वहाँ पे सेफ्टी पिन लगा ली क्योंकि मुझे ना नीडल नहीं मिल रही थी घर पे, और सेफ्टी पिन लगाने की वजह से ये उस जगह पर जा ही नहीं रहा था जहाँ पे मैंने कट लगाया था, तो ये बहुत स्मूथ हो गया था। तो इट हैक्स रियली वर्क. अच्छा जी, उसके बाद वन मोर टिप, जब भी आप घर से निकलें ट्रैवलिंग के लिए तो अपने घर को नीट एंड क्लीन करके जाएं, क्योंकि वापस उस घर में आपने ही आना है। तो मैंने ये टिप अपनी अम्मी से सीखी है। जब भी हमने कहीं बाहर जाना होता था ना तो मेरी अम्मी सफाइयों पे लग जाती थी। बचपन में बड़ा गुस्सा चढ़ता था, हम कहते थे अम्मी जी आप क्या शुरू हो जाती हैं ये सब करने। अब मैं खुद अम्मी जी बनी हूँ ना, तो now I realise के घर को नीट एंड क्लीन करके जाएंगे ना तो आते हुए बड़ा सुकून होता है। और इसके अलावा हमेशा लिक्विड्स को इसके अंदर रखें सी थ्रू बैग में, और हंड्रेड एम एल से ज़्यादा ना हो अगर आपने लिक्विड चेक इन नहीं कराने। और मैंने सारे लिक्विड इस छोटे वाले बैग में रख लिए तो एक्साइटमेंट का लेवल इतना हाई था। भाई मैंने बैग की जो पैकिंग होती है ना वो ही नहीं उतारी थी, जो होते हैं टैग्स। और उसके बाद मैंने खाना आज के दिन घर पे नहीं बनाया था बिकॉज़ मेरी कल फ़्लाइट थी। सो आई डोंट वांट कि मैं थक जाऊँ फ़्लाइट से पहले ही। मैंने अपना ख्याल खुद ही रखना है, किसी और ने आके तो नहीं कहना कि सहरिश अपना ख्याल रख लो, क्योंकि अब तो सहरिश की शादी हो गई है ना, इसलिए शादी के बाद खुद ही करना पड़ता है सब कुछ। इसलिए भाई हम फिर गए बाहर खाना खाने, और ये देखने में जितना मज़े का लग रहा था ना, खाने में उतना ही क्या मैं बताऊँ, it was not delicious at all, बिल्कुल भी मज़ेदार नहीं था। भाई मेरा दिल कर रहा था मैं खाऊं हलवे, मैं खाऊं पूरियाँ चने, और अब ये ख्वाहिश मेरी इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाहुल अज़ीम पूरे होने वाली है। इंशाल्लाह गोना सी यू अगेन. तब तक आप अपना बहुत सा ख्याल रखें, बहुत ज़्यादा खुश रहें एंड बहुत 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 शुक्रिया for your lovely wishes and you have to take care yourself by your own self. किसी और ने आके नहीं कहना, किसी और ने नहीं कहना, तो आपने अपना ख्याल खुद से रखना है। इंशाल्लाह अब मिलेंगे आपसे Pakistan में या जहाज़ के अंदर कोई अच्छी चीज़ लगी तो उसको रिव्यू करेंगे। Take care, bye bye.